सो, भाई लोग कैसे हो? हलचल बढ़िया सब। सो, आज एक और नया इंफॉर्मेटिव वीडियो लेके आ चुका हूँ आप लोगों के लिए। सो, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं जो लोग पहली बार फ़्लाइट में ट्रैवल करने वाला है या करने का सोच रहा है सो, उनके लिए आज ये वीडियो है। सो, आज की इस वीडियो में पूरा एकदम जानकारी आज आपको मिलेगा कि आ, कैसे टिकट मतलब टिकट बुक करने के बाद जितना भी प्रोसीड्योर है एकदम चेक इन करने तक चेकआउट पूरा एकदम कंप्लीट गाइडलाइंस आज आपको मैं दूँगा इस वीडियो के माध्यम से। सो ये वीडियो थोड़ा लंबा भी हो सकता है। सो अभी कितना लंबा होगा वो मुझे पता नहीं है क्योंकि मैं स्क्रिप्ट वगैरह नहीं करता। जितना भी मतलब मेरे मन में आता है वो मैं बताता जाता हूँ। सो मैं इस चीज़ का आपको गारंटी देता हूँ कि आपका जो टाइम है और आपका डेटा दोनों ही वेस्ट नहीं जाएगा अगर आप इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखते हैं। और इस वीडियो का जितना भी पार्ट वगैरह है वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अगर आपको किसी पार्ट को स्किप करना है तो आप वहाँ पर क्लिक करके उस पार्ट को देख सकते हैं। मैनुअली स्किप मत कीजिए क्योंकि ऐसा ना हो कि कुछ जानकारी ही जो आपको चाहिए था वो स्किप हो जाए। सो मैं पार्ट वाइज नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वो वहाँ से क्लिक करके उसी पार्ट में आप जा सकते हैं। सो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, दोस्तों pre requirements before flight ticket booking तो इनमें आपको दो तीन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। सो, पहला जो चीज़ है वो है ये। सो, ये है वैक्सीन सर्टिफिकेट। ये अब आज के दिन में ये मतलब बहुत ही क्रूशियल डॉक्यूमेंट्स हो गया है। सो, आप डोमेस्टिक भी ट्रैवल करें या इंटरनेशनल कुछ भी ट्रैवल करें ये आपको ज़रूरत है। ये मतलब बहुत ही इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट हो गया है। जैसे आपका आधार कार्ड हो गया पैन कार्ड हो गया ठीक वैसे ही ये भी है। सो ये आपको मतलब रेडी रखना है। अगर आपने वैक्सीन नहीं लिया है तो जाके पहले वैक्सीन लीजिए फिर फिफ्टीन डेज़ वेट कीजिए उसके बाद आप flight ticket बुक कीजिए। सो मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि इंटर स्टेट ट्रैवल अभी कुछ रेस्ट्रिक्शन के साथ ही चालू है और इंटरनेशनल तो बहुत ही रेस्ट्रिक्शन है। सो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि अगर आपको वैक्सीन लेना ही लेना है ठीक है अगर आपने वैक्सीन नहीं लिया है तो वो आपको बहुत ही लंबा एक प्रोसीड्योर में आपको जाना पड़ेगा। सो आप पहले जाके वैक्सीन लीजिए फिर फिफ्टीन डेज़ वेट कीजिए पंद्रह दिन आपको वेट करना है उसके बाद आप फ़्लाइट टिकट बुक कर सकते हैं। तो जो लोग थर्ड डोज़ के लिए एलिजिबल है वो जाके थर्ड डोज ले ले और जो नहीं है वो एटलीस्ट मतलब सेकेंड डोज लेके रेडी रखिए ठीक है। और दूसरा जो है वो आपको आपके जो जगह है वहाँ पर R T P C R test कौन से जगह पर होता है, कौन से हॉस्पिटल या लैब, प्राइवेट लैब वगैरह में कहाँ पर होता है, इसका आपको जानकारी रखना है। सो ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अभी कोविड थोड़ा कम है तो इसलिए इंटरस्टेट ट्रैवल में वो थोड़ा लूज़ देके रखा है। लेकिन अगर मान लीजिए आगे आने वाले टाइम पे अगर कोविड बढ़ जाएगा तो वो इंटरस्टेट ट्रैवल के लिए R T P C R test को मैंडेटरी कर देगा। सो, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आप आपको एटलीस्ट आपका जो भी जगह है वहाँ पर कहाँ पर R T P C R test होता है उसका आपको जानकारी रखना है। सो, अगर आपके पास जानकारी होगा तो आप किसी प्रॉब्लम में नहीं फंसेंगे। अगर मान भी लीजिए आपका मैंडेटरी हो गया तो आप फ़ौरन जाके करा के आप ट्रैवल कर सकते हैं इजीली, आपको कोई दिक्कत उसमें नहीं आएगा। लेकिन अगर आपको पता ही नहीं है तो लास्ट दिन में आपको बहुत ही ज़्यादा मतलब भाग दौड़ करना पड़ेगा। और R T P C R का जो टाइम गैप है वो है आपका सैंपल कलेक्शन टाइम से मतलब बोर्डिंग तक आपको सेवेंटी टू आवर्स के अंदर होना चाहिए। मतलब अगर आज मेरा सैंपल कलेक्ट हुआ है तो उससे सेवेंटी टू आवर्स के अंदर मुझे फ़्लाइट में चढ़ जाना होगा। सो, अगर वो सेवेंटी थ्री आवर्स या सेवेंटी फोर आवर्स के बाद अगर मैं फ़्लाइट में बोर्ड करूँगा तो वो इनवैलिड हो जाएगा। सो, मतलब R T P C R test का बहुत ही ज़्यादा पंगा है तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आपको एटलीस्ट जानकारी रखना है। आपको टेस्ट करवाना नहीं है लेकिन जानकारी रखना है। ठीक है, अब तीसरा पे आते हैं। फ़्लाइट ट्रैवल मतलब flight ticket बुक करने से पहले आपको आप कौन से स्टेट में जाना चाहते हैं, उस राज्य का क्या अभी नियम वगैरह है वो आपको देखना है। सो वो आप बहुत ही इजीली देख सकते हैं। तो मैं आपको एक ईजीएस्ट वे बता देता हूँ। तो ये जो साइट देख रहे हैं ये है इंडिगो का वेबसाइट। तो इसके ऊपर में आपको एक बार नज़र आ रहा होगा, तो वहाँ पर आप देख सकते हैं कि इंटर स्टेट गाइडलाइंस आ रहा है। तो उसमें आप क्लिक कीजिए और आपका जिस भी स्टेट में आप जाना चाहते हैं उसको सिलेक्ट करके आप उस स्टेट का जो भी आ, मतलब नियम वगैरह है वो अभी पढ़ सकते हैं। सो, अभी का जो नियम वगैरह है मतलब मैक्सिमम जो जितना भी स्टेट यूनियन टेरिटरी हैं उनका मैं नियम बता देता हूँ, लेकिन ये नियम चेंज हो सकता है, तो आपको बेहतर होगा आप जाके आप चेक कीजिए। ठीक है, तो अभी का जो नियम है लगभग मैं सारे स्टेट का या यूनियन टेरिटरी के तो एक एक करके नहीं बता सकता क्योंकि बहुत है।
सो, मैं एक एवरेज आपको बता देता हूँ कि जो लोग मतलब थर्ड डोज के लिए एलिजिबल हैं उनका थर्ड डोज वैक्सीन सर्टिफिकेट चाहिए और जो लोग नहीं हैं उनका सेकेंड डोज वैक्सीन सर्टिफिकेट चाहिए या तो फिर R R T P C R test mandatory है। तो R T P C R test में मैंने पहले ही बता दिया था कि उसका जो टाइम फ्रेम है वो सेवेंटी टू आवर्स का है और अगर कोविड मतलब ज़्यादा ही बढ़ गया, जैसे मान लीजिए ओमिक्रॉन के टाइम पे या सेकेंड वेव के टाइम पे तो वो जो टाइम गैप था वो सेवेंटी टू आवर्स से फोर्टी एट आवर्स में कर दिया गया था। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। लेकिन अभी कोविड सिचुएशन थोड़ा डाउन है तो इसलिए अभी इतना मतलब ठोस नियम नहीं है। सो ये तीन चीज़ें जो है वो आपको पहले देखना पड़ेगा, आपको जानकारी रखना है। सो अभी आते हैं वेब चेक इन पर। सो वेब चेक इन जो है ये पहले मतलब 2019 में ये नहीं था, अभी ये कोविड के लिए ही ये वेब चेक इन मैंडेटरी कर दिया है। पहले था लेकिन वो ऑप्शनल था, आप चाहे तो कर सकते थे, नहीं तो आप Airport में जाके ही चेक इन कर सकते थे। लेकिन अभी ये कोविड सिचुएशन के लिए वो मैंडेटरी है। अगर आप वेब चेक इन नहीं करते तो आपको Airport में दो सौ रुपया का फ़ाइन लगेगा। ठीक है, अब वेब वेब चेक इन जो है वो स्टार्ट होता है forty eight hours before departure और minimum two hours before departure. मैं एक आसान तरीके से आपको बता देता हूँ, एक एग्जांपल देके। सो मान लीजिए मेरा जो फ़्लाइट है वो है चौबीस तारीख दोपहर दो बजे, तो मेरा जो चेक वेब चेक इन है वो स्टार्ट हो जाएगा बाईस तारीख को दोपहर दो बजे से चौबीस तारीख दोपहर बारह बजे तक मेरा जो ये पीरियड है, तो इसमें आपको वेब चेक इन करना ही करना है। अगर बारह मतलब चौबीस तारीख के बारह अगर क्रॉस कर लिया तो मुझे दो सौ रुपया का फ़ाइन देना पड़ेगा, वो भी सिर्फ एक घंटा के लिए। मतलब मेरा जो फ़्लाइट है वो दो बजे है, सो मैं मैक्सिमम फ़ाइन दे के भी एक बजे तक वेब चेक इन कर सकता हूँ। अगर एक एक क्रॉस कर गया तो मेरा वो टिकट कैंसिल हो जाएगा विदाउट रिफंड, आपको एक रुपया भी रिफंड नहीं मिलेगा। तो ये रूल है, तो आप जाके वेब चेक इन कर लीजिए। सो वेब चेक इन का अगर आपको चाहिए कि कैसे हो मतलब वेब चेक इन किया जाता है तो वो आप नीचे कमेंट पे बताइए, मैं किसी दूसरे वीडियो में आपको दे दूंगा, या फिर आप गूगल में भी देख सकते हैं, बहुत इजी है, ज़्यादा पंगा नहीं है उसमें। अब किसी भी जो जो भी आपका एयरलाइंस है, जैसे इंडिगो का है, तो आपको वेबसाइट में मतलब गूगल में जाके लिखना है इंडिगो स्पेस वेब चेक इन, तो आपको मिल जाएगा। तो वहाँ पर आपको जो टिकट में जो पीएनआर नंबर है वो देना पड़ेगा और आपका लास्ट नेम और ईमेल आईडी, इन दोनों में से कोई एक दे के भी आप वेब चेक इन कर सकते हैं। सो बहुत ही इजी स्टेप है, ज़्यादा कुछ मतलब टिकट जैसे बुक करते हैं वेब चेक इन लगभग वैसा ही है। सो यही था।
सो एयर ट्रैवल का सबसे मतलब जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है आपका बैगेज पैकिंग, ठीक है। सो एयरलाइंस में दो तरह का बैग कंसीडर किया जाता है। एक होता है चेक इन बैगेज, जो आपका बड़ा लगेज बैगेज जो है वो उसको वो लोग ले लेंगे, उसको एयरलाइंस के टर्म में उसको कहते हैं चेक इन बैगेज। और जो बैग आपके साथ रहेगा वो कहलाता है हैंड बैगेज या फिर केबिन बैगेज। सो हर एयरलाइंस का एक ही तरह का बैगेज अलाउंस है। सो केबिन बैगेज डोमेस्टिक के लिए सेवन के जी है और चेक इन बैगेज है फिफ्टीन के जी। और इंटरनेशनल में शायद पंद्रह के जी के आसपास हैंड बैगेज है और तीस के जी के आसपास आपका चेक इन बैगेज है। तो इंटरनेशनल में थोड़ा लिमिट ज़्यादा मिलता है आपको। सो, सबसे पहले चेक इन बैगेज में आपको क्या क्या डालना है वो मैं आपको बता देता हूँ। आपका जितना भी कपड़े का सामान है, जैसे मतलब शर्ट हो गया, पैंट हो गया, अपना कपड़े का सामान है, वो आपको अपने चेक इन बैगेज में डाल सकते हैं या केबिन बैगेज में भी आप डाल सकते हैं। इनमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, आप किसी भी बैग में डाल सकते हैं। सो ज़्यादा बेहतर होगा वो कपड़े का सामान को आप चेक इन बैगेज में ही दीजिए, क्योंकि वो थोड़ा मतलब भारी रहता है और वो लोग उसको मतलब अपने आप ले लेंगे तो आपको ज़्यादा मतलब परेशान नहीं होना पड़ेगा। सो दूसरा जो हो, मैं आता हूँ, जो आपका कोई भी मेटालिक सामान अगर आप ले जा रहे हैं तो वो अपने एयरलाइंस के जो भी कस्टमर केयर हैं उनसे एक बार पूछ लीजिए कि मैं ऐसा सामान ले जा रहा हूँ तो वो किस बैगेज में दूँ। सो मैं अगर आप स्पोर्ट्स सामान ले जा रहे हैं, जैसे बैट हो गया या कोई भी रैकेट, बैडमिंटन रैकेट, तो ये सभी आप एयरलाइंस में ट्रैवल तो कर सकते हैं, लेकिन वो आपको चेक इन बैगेज में वो अलाउ नहीं है, ना तो वो केबिन बैगेज में अलाउ है। तो उसके लिए एक अलग से आपको एक टिकट जैसा लेना पड़ता है। सो अब जब भी टिकट बुक करेंगे तो वहाँ पर आपको एक ऑप्शन रहेगा कि आपके पास क्या स्पोर्ट्स सामान है, तो उसके लिए आपको अलग से एक चार्ज देना पड़ेगा और वो लोग एक रिसिप्ट देंगे, वो ही मतलब टिकट जैसा ही होता है। तो वो आप दिखा के वो अलग से बैग में जाएगा और वो उस बैग के सामने वो जो रिसिप्ट है उसको आपको चिपकाना पड़ेगा कि ये स्पोर्ट्स सामान है।
सो ये आ, कुछ नियम है एयरलाइंस का। सो अब आते हैं केबिन बैगेज पर। सो आपका जितना भी मतलब कीमती सामान है, आपका मोबाइल हो गया, आपका ज्वेलरी हो गया, आपका कैश हो गया, एटीएम कार्ड वगैरह, वॉलेट, सब कुछ आपको आपके केबिन बैगेज में डालना पड़ेगा। अगर मान लीजिए वो आपने गलती से चेक इन बैगेज में डाल दिया तो वो आप क्या होता है कि कुछ Airport में तो आपके सामने ही चेक इन मतलब चेक किया जाता है, लेकिन कुछ Airport जैसे मतलब बहुत सारे जो भी बड़े बड़े Airport है, जैसे दिल्ली, चेन्नई, मुंबई, ये सभी जो Airport है, इनमें बहुत भीड़ रहता है तो एक एक करके बैगेज चेक नहीं किया जाता। तो वो आपके पास से तो वो ले लेगा, लेकिन फ़्लाइट में वो जब बोर्ड होगा वो आपका बैग तो उससे पहले वो चेक किए करेगा ही करेगा। नहीं तो मान लीजिए किसी ने बॉम्ब डाल के डाल मतलब दे दिया तो वो तो प्लेन उड़ जाएगा। तो इसलिए मतलब फ़्लाइट में चढ़ने से पहले तो वो चेक करेगा ही करेगा। लेकिन आपके सामने अगर मान लीजिए वो बैग चेक नहीं होता तो आपको तो वो पता नहीं चलेगा कि ये बैग बोर्ड होगा कि नहीं होगा। तो ऐसा ना हो कि आप तो ट्रैवल करके चले गए आपके डेस्टिनेशन पे, लेकिन आपका बैग उसी Airport में रह गया, रह जाएगा। सो इस चीज़ को आपको अवॉइड करना है तो इसलिए मैं बैगेज में आपको खासकर ध्यान देने को बोल रहा हूँ। सो आपका जितना भी मतलब कपड़े का सामान है वो आप इजीली आपके किसी भी बैग में डाल सकते हैं, उसका कोई आ, मतलब लिमिटेशन नहीं है। और आपका जितना भी मतलब इलेक्ट्रॉनिक सामान है, मोबाइल्स, कैमरा, लैपटॉप जितना भी है, वो सभी आपको अलग से बैग में मतलब जो केबिन बैगेज है उसमें देना पड़ेगा। और आपका वॉलेट, पैसा जितना भी मतलब सामान है वो भी जाएगा इसमें। पावर बैंक भी आप के साथ भी आप ट्रैवल कर सकते हैं। सो मैंने हमेशा ही मैं पावर बैंक कैरी करता हूँ अपने साथ, क्योंकि बहुत सारा मैं डिवाइस लेके जाता हूँ, जैसे मोबाइल, कैमरा, वो वो सभी। तो उनको चार्ज करने के लिए पावर बैंक ही मतलब मेरे लिए कन्वीनियंट है। मतलब ऑन the go मैं कहीं भी चार्ज कर सकता हूँ। तो कहीं पर भी तो मुझे प्लग तो नहीं मिलेगा कि मैं यहाँ पर चार्ज कर लूँ, तो इसलिए पावर बैंक हमेशा ही मेरे साथ रहता है। और मेरा जो पावर बैंक है वो बीस हज़ार एम एच का है। सो एयरलाइंस वगैरह आपको बोलता है कि आप चालीस हज़ार एम एच तक आप लेके ट्रैवल कर सकते हैं, लेकिन मैं मैंने जो मैक्स ट्रैवल किया था वो बीस हज़ार से किया था। और पहले मेरा दो पावर बैंक था तो बीस हज़ार का दो था, तो कुल मिला के चालीस हज़ार ही होता है। सो मैंने ट्रैवल किया था, कोई किसी ने मुझे कुछ नहीं बोला था, बहुत ही मतलब इजीली मैं सिक्योरिटी चेकिंग को क्रॉस करके चला गया था।
सो एयरलाइंस वगैरह आपको अलाउ करता है फोर्टी थाउज़ेंड एम एच तक, लेकिन हाँ उससे ज़्यादा अगर आपका पास होगा तो वो आपको अलग से उनको बताना पड़ेगा कि मेरे पास इतना बड़ा पावर बैंक है तो वो आप क्या मैं ले जा सकता हूँ कि नहीं। तो उसके लिए भी आई शायद एक अलग से टिकट लेना पड़ेगा। जैसे आपका स्पोर्ट्स सामान का जैसा टिकट होता है तो उनके लिए भी एक अलग से टिकट आपको लेना पड़ेगा। तो उस चीज़ को आप अवॉइड ही कीजिए, क्योंकि बीस हज़ार एम एच का पावर बैंक बहुत है। फ़्लाइट में तो मतलब मैक्सिमम छः से सात घंटा ही ट्रैवल होता है, उससे ज़्यादा तो नहीं होता। सो बीस हज़ार का एम एच का पावर बैंक काफ़ी है। सो ये ही लेके आप ट्रैवल कीजिए तो वो ज़्यादा आपको आसानी होगा। सो, और मैं आता हूँ अब लिक्विड में। सो लिक्विड में आप कोई भी टूथपेस्ट हो गया, आपका हेयर ऑयल हो गया, आपका बॉडी ऑयल, फेस क्रीम वगैरह सब कुछ लिक्विड के अंदर ही आता है। अब पानी भी अगर आपको ले जाना है तो वो हंड्रेड एम एल तक ही अलाउ है। बाहर से अगर आप कोई लिक्विड ले जा रहे हैं तो वो हंड्रेड एम एल तक ही अलाउड है। और अगर आपको पानी वगैरह कैरी करना है तो वो आपको Airport में ख़रीदना पड़ेगा। तो वहाँ पर क्या होता है कि एक बिल देता है आपको, तो सिक्योरिटी चेकिंग के टाइम पे वो बिल आपको देना पड़ेगा कि देखिए मैं तो यहीं से ही ख़रीदा हूँ कि ये पानी है। क्योंकि मान लीजिए कि जितना भी लिक्विड है, जैसे मान लीजिए आपने जो एसिड है वो भी पानी के जैसा ही है, वो आप ऐसे देख के तो नहीं बता सकते कि ये एसिड है ये पानी है। तो मान लीजिए आपने एसिड लेके चले गए तो उनको तो पता नहीं चलेगा। सो इसलिए एयरलाइंस वगैरह ने एक रूल कर रखा है कि कोई भी लिक्विड हो वो हंड्रेड एम एल तक ही लिमिटेड होना चाहिए, उससे ज़्यादा आप कैरी नहीं कर सकते। सो अभी जो कोविड के टाइम पे जो सैनिटाइज़र वगैरह वो सभी मतलब एक अहम हिस्सा हो गया है आज के इस दौर में, तो वो भी आप हंड्रेड एम एल तक ही ले जा सकते हैं। तो हंड्रेड एम एल सैनिटाइज़र मेरे हिसाब से सही है, ज़्यादा कुछ दिक्कत तो आपको नहीं होगा। और अगर ज़्यादा आपको सैनिटाइज़र का ज़रूरत पड़ता है तो वो आप मतलब जो केबिन क्रू है तो उनसे पूछ के आप ले सक ले सकते हैं। तो वो एक पाउच जैसा आपका एक दो रुपये का एक सैनिटाइज़र का पाउच आता है तो वो आपको प्रोवाइड कर देंगे वो लोग। अगर आपको मेडिसिन के साथ ट्रैवल करना है तो जो भी डॉक्टर का जो प्रिस्क्रिप्शन है वो आपको साथ में कैरी करना पड़ेगा। सो मेडिसिन तो आप इजीली से कैरी कर सकते हैं, और अगर आपके पास कोई सिरप वगैरह कुछ है तो वो भी आप ले जा सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको जो प्रिस्क्रिप्शन है वो आप उन लोग को दिखाना पड़ेगा। जो सी आई से जो सर रहते हैं वो मतलब सिक्योरिटी चेकिंग के टाइम पे, तो उनको उस टाइम पे वो प्रिस्क्रिप्शन उनको प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो वो अगर एक बार आपने उनको दिखा दिया तो वो आसानी से वो आपको छोड़ देंगे।
तो कुछ यही था बैगेज के बारे में। सो, भाई लोग, इस वीडियो का लास्ट टॉपिक है Airport प्रोसीड्योर। ठीक है, तो फर्स्ट इस मैं ये जो स्टेप है इसका मैं स्टेप वाइज मतलब डिवाइड कर रहा हूँ, क्योंकि इनमें ही पूरा जो गाइडलाइंस है Airport में जाने के बाद क्या क्या करना होता है वो सभी आपको मतलब करना पड़ेगा। तो उसके लिए मैं step one, step two, step three करके डिवाइड कर रहा हूँ। सो स्टेप वन में जो है वो आपको अपना टर्मिनल पता करना होगा पहले ही, Airport पहुँचने से पहले। सो वो आपको आपके जो एयरलाइंस है वो आपको एसएमएस कर देगा, या तो फिर उनके वेबसाइट में जाके भी आप चेक कर सकते हैं। माई जो बुकिंग सेक्शन पे जाके आपका टिकट ओपन होगा तो उसके बाद वहाँ पर आपका जो बोर्डिंग पास, आपका जो सॉफ्ट बोर्डिंग पास है उसमें लिखा रहेगा कि टर्मिनल नंबर इतना है। तो वहाँ पर गेट आपको डैश डैश मिलेगा, वो Airport जाने के बाद वहाँ पर आपको पता चलेगा। लेकिन आपको टर्मिनल पहले ही वो लोग बोर्डिंग पास में प्रोवाइड कर देता है। सो चेन्नई का जो टर्मिनल एक है वो डोमेस्टिक है, और कोलकाता या रांची दोनों का ही एक नंबर टर्मिनल डोमेस्टिक है, दिल्ली का तीन नंबर टर्मिनल डोमेस्टिक है, बेंगलोर का एक नंबर डोमेस्टिक है, और मुंबई का दो नंबर टर्मिनल डोमेस्टिक है मेरे हिसाब से। हाँ, दो नंबर ही डोमेस्टिक है। सो वो अपने आपका जो टैक्सी ड्राइवर है उनको आपको वो बता देना होगा कि मैं, मेरा जो फ़्लाइट है वो टर्मिनल एक से डिपार्चर होने वाला है। तो वो आपको टर्मिनल पे जाके आपका गेट के सामने वो लोग आपको छोड़ देंगे। तो वहाँ पर आपको आपके पास तीन चीज़ों को रेडी रखना है। तो पहला जो है वो आपका आईडी प्रूफ है। सो अगर आप डोमेस्टिक ट्रैवल कर रहे हैं तो वहाँ पर आप किसी भी आईडी दिखा सकते हैं आपका, लेकिन वहाँ पर पैन कार्ड एक्सेप्ट नहीं होता है। आप आधार कार्ड दिखा सकते हैं, वोटर कार्ड दिखा सकते हैं या पासपोर्ट दिखा सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस दिखा सकते हैं, लेकिन पैन कार्ड मतलब एक्सेप्ट नहीं होता है एज ए आईडी प्रूफ। तो अगर आप इंटरनेशनल ट्रैवल कर रहे हैं नेपाल और भूटान कंट्री को छोड़ के, तो वहाँ पर आपको सिर्फ पासपोर्ट ही दिखाना पड़ेगा, अदर आईडी वो लोग एक्सेप्ट नहीं करेंगे। और अगर आप नेपाल या भूटान जाना चाहते हैं तो वहाँ पर आप आपका जो भी वोटर आईडी कार्ड है वो आप दिखा सकते हैं, या तो फिर पासपोर्ट दिखा सकते हैं, क्योंकि हम इंडियंस के लिए नेपाल या भूटान जाने के लिए कोई पासपोर्ट वीज़ा का रिक्वायरमेंट्स नहीं है।
सो वो अपने आईडी दिखा के आपको टर्मिनल पे एंट्री मिल जाएगा। सो ये था स्टेप वन। अब आते हैं स्टेप टू पर। आपने एंट्री तो कर लिया है, अब आपको करना है ऐसा आपको एक एटीएम जैसा मशीन आपको देखने के लिए मिलेगा एयरपोर्ट में जस्ट एंट्री होने के बाद ही। सो वो मशीन को जो उसका जो नाम है वो है आपका सेल्फ चेकिंग मशीन। तो वो आपको आपका एयरपोर्ट अगर ज़्यादा छोटा एयरपोर्ट नहीं है तो वो आपको मिल जाएगा। तो वहाँ पर जाके आपको अपना जो पीएनआर नंबर है वो वहाँ पर डाल के उसका एक आपका जो बोर्डिंग पास है उसका प्रिंट मिल जाएगा और आपका बैग का जो टैग है उसका भी प्रिंट आपको मिल जाएगा उसी मशीन से। सो वो लेने के बाद पर आपको एयरपोर्ट में चारों तरफ से आपको लिखा रहता है कि ये मतलब एरो दे के लिखा रहता है कि ये इस तरह इस तरह का जो डायरेक्शन है वो जा रहा है, आपका टॉयलेट है, ये है आपका चेक इन, ये है आपका सिक्योरिटी चेक इन, ये है एग्ज़िट, ऐसा मतलब पूरा डायरेक्शन दिया रहता है। तो वो आपको फॉलो करके आपको जाना होता है। तो वहाँ पर आपको जाना है आपका check in baggage screening counter पे। सो वहाँ पर आपका जो भी चेक इन बैगेज है, जो लागेज है, उसका वेट किया जाएगा। अगर वो फिफ्टीन केजीज़ के मतलब अंडर है तो वो ले लेगा, अगर वो उससे ज़्यादा एक्सीड करता है मतलब सिक्सटीन के जी सेवनटीन के जी, तो वो आपको पर के जी फाइव हंड्रेड रुपीज़ पे करना होता है उसी काउंटर पे। सो, अगर वो डोमेस्टिक है, इंटरनेशनल पे वो आपको तीस के जी का लिमिट मिलता है। वो अगर आपने क्रॉस कर लिया है इकतीस या थर्टी टू थर्टी थ्री ऐसा के जी हो गया तो वो आपको पर के जी फिफ मतलब फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपको पे करना होता है। सो वो वहाँ पर आपका जो बैगेज है वो चेक होगा। अपने उस चेक इन बैगेज में कोई ऐसा सामान तो नहीं रख दिया जो एक्सप्लोजिव है, जैसे कोई परफ्यूम वगैरह हो गया, कोई इलेक्ट्रॉनिक सामान, कोई बैटरी वगैरह उसमें हम नहीं तो डाल दिए। क्योंकि फ़्लाइट में जो केबिन रहता है जहाँ पर हम लोग बैठते हैं तो वहाँ का जो एयर प्रेशर है वो मेंटेन किया जाता है, और जहाँ पर जो बैगेज रहता है वहाँ का जो भी टेम्परेचर है और प्रेशर है दोनों ही मतलब मतलब एज़ यूजुअल रहता है। मतलब जो भी वहाँ पर कोई कंप्रेसर से कोई ऐसा हवा नहीं दिया जाता कि जिससे वो मेंटेन रहता है। मतलब केबिन का जो भी प्रेशर है वो ऐसे ग्राउंड लेवल का ही प्रेशर मेंटेन किया जाता है। जब भी आप ऐसे हाइट पे जाएंगे तो वो एयर प्रेशर डाउन होगा और आपका जो टेम्परेचर है वो भी डाउन होगा। सो कोई परफ्यूम वगैरह क्या होता है कि उसमें जो गैस को प्रेशराइज करके रखा जाता है तो वो जब लो प्रेशर में जाएगा तो वो फट भी सकता है। तो इसलिए वो वहाँ पर जो चेकिंग बैगेज है उसमें वो अलाउ नहीं रहता है। तो वो लोग वहाँ पर वो चेक होगा। उसके बाद वहाँ पर आपको एक स्टैम्प दे देगा कि आपका बैग फुल्ली चेक्ड हो गया है। सो वहाँ से आपको आपका बैग कलेक्ट कलेक्ट कर लेना होगा। सो उसके बाद आपको जाना होगा चेक इन काउंटर पे।
सो, अगर आपका जो भी Airport है वहाँ पर आपने अगर सेल्फ चेक इन नहीं किया है तो उसी काउंटर से भी आप ले सकते हैं। लेकिन वो काउंटर पे क्या होता है कि ज़्यादा भीड़ रहता है तो वहाँ पर आपको मतलब बहुत पहले आपको जाना होता है Airport पहुँचना होगा। नहीं तो वो आपका फ़्लाइट छूट भी सकता है क्योंकि बहुत बड़े Airport में बहुत ज़्यादा मतलब भीड़ रहता है, लाइन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। सो इसलिए अपने कोशिश कीजिए आप सेल्फ चेक इन ही कर लीजिए इन मशीनों से, क्योंकि ये ज़्यादातर खाली ही रहता है, क्योंकि इनमें दस या पंद्रह सेकंड का ही टाइम लगता है एक बोर्डिंग पास प्रिंट होने में। सो इसलिए वो ज़्यादातर खाली रहता है, वहाँ पर ज़्यादा भीड़ नहीं रहता। लेकिन चेक इन काउंटर पे बहुत भीड़ रहता है, क्योंकि चेक इन काउंटर पे अगर आप चेक करेंगे मतलब वो लोग आपका बैगेज कलेक्ट करेगा, आपका जो स्टैम्प है वो देगा, आपका जो बैग टैग है वो प्रिंट करेगा, तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा काम बढ़ जाता है। सो वो इतना फास्ट काम नहीं कर पाता क्योंकि बहुत सारा चीज़ों को उनको हैंडल करना पड़ता है। सो वहाँ पर उस चेक इन काउंटर पे आपको जाना होगा और आपका जो बोर्डिंग पास है वो अगर आपने पहले ही चेक कर लिया है मतलब प्रिंट कर लिया है तो वो उनको डायरेक्टली प्रोवाइड कर दीजिएगा। और अगर आपने नहीं किया है तो उनको बताइए कि आपका जो टिकट है वो आपको वहाँ पर उनको शो करना होगा कि ये टिकट है, तो वो लोग खुद से अपना जो बोर्डिंग पास है वो प्रिंट करके आपको दे देगा। सो वहाँ पर वो आपका जो चेक इन बैगेज है वो आप वो लोग कलेक्ट कर लेंगे। सो वहाँ पर आपको तो पहले ही वो लोग स्टैम्प दे देते हैं कि ये बैग चेक्ड हो गया है, ओके का एक स्टैम्प वो दे देगा। सो वहाँ से आपको एक रिसिप्ट लेना होगा। सो वो रिसिप्ट में क्या रहता है कि आपका जो बैग है उसमें एक नंबर दिया रहता है कि मान लीजिए वन टू थ्री फोर मेरा बैग का नंबर है, तो वो नंबर मेरे जो बोर्डिंग पास है उसके पीछे वो लोग चिपका देंगे, से उससे ये आइडेंटिफाई हो जाएगा वो बैग मेरा ही है, मैंने कोई दूसरे का बैग तो नहीं ले लिया। जैसे आप मेले वगैरह में जब अपना बाइक को जो पार्क करते हैं, पार्किंग में जब आप रखते हैं तो वहाँ पर आपको एक रिसिप्ट दिया रहता है, तो उनमें एक नंबर होता है और आपके एक वही सेम नंबर आपके बाइक पे रख दिया जाता है। तो जब आप वो कलेक्ट करते हैं तो वहाँ पर वो लोग उसको मैच करते हैं, वो लोग और आपको छोड़ देते हैं। ठीक वैसे ही Airport में भी वही होता है और आपके बोर्डिंग पास में वो एक नंबर दिए वो लोग चिपका देंगे और वही सेम नंबर आपके बैग पे चिपका देंगे। सो भाई लोग अब आते हैं स्टेप थ्री पर। पहले ही स्टेप टू में आपने पहले ही चेक मतलब बैग को वो उनको दे दिए हैं। अब आपको जाना होगा सिक्योरिटी चेक इन की तरफ।
सो सिक्योरिटी चेक के तरफ़ जब आप जाएँगे तो वहाँ पर ये ऐसा काउंटर आपको मिलेगा। तो यहाँ पर आपको अपना जो बोर्डिंग पास है, वो शो करना पड़ेगा और आपका जो भी आईडी है, वो उसको शो करना पड़ेगा। और अगर आप वो इंटरनेशनल ट्रैवल कर रहे हैं तो वहाँ पर उसको कहते हैं इमिग्रेशन काउंटर। तो वहाँ पर वो आपका जो भी पासपोर्ट वीज़ा है, वो सभी चेक होगा। और अगर आप डोमेस्टिक कर रहे हैं तो वहाँ पर आपका सिर्फ़ बोर्डिंग पास और आईडी ही चेक होगा। तो वो चेक होने के बाद आप चले जाएँगे सीधा सिक्योरिटी चेक इन पर। सो सिक्योरिटी चेक पर क्या होता है कि आपका जो भी हैंड बैगेज जो है और आपका, आपके पास जितना भी सामान है, वो एक वहाँ पर बहुत सारा ट्रे रहता है तो वो आप ट्रे को अपने आपको उठा, उठाना पड़ेगा। और आपका जो भी लैपटॉप है, मोबाइल है, जितना भी इलेक्ट्रॉनिक सामान है, उसका चार्जर हो गया, हेडफोन हो गया, सब कुछ एक ट्रे में रहेगा। और आपका जो भी मेडिसिन है, आपका कैश हो गया, ज्वेलरी हो गया, सब कुछ दूसरे ट्रे में होगा। और तीसरा ट्रे पे आपका जो बैग है, उसको ही खाली करके डाल देना होता है। मतलब उसका जितना भी सामान है वो ट्रे में रख के और लास्ट में वो बैग को ही एक ट्रे में डाल दिया जा, डालना होगा। ठीक है, और आपके पास जितना भी मतलब मेटालिक सामान है, जैसे घर का चाबी हो गया, घड़ी हो गया, सब कुछ, कॉइन, सिक्के जी जो भी है, वो सभी उस ट्रे में देना होता है। आपके पास सिर्फ़ आपका आईडी और बोर्डिंग पास और टिकट, ये तीन चीज़ें और आपका जो वैक्सीन सर्टिफिकेट है, ये चार चीज़ें आपके पास रखना होता है। <coughs> सॉरी, तो वो लेने के बाद आपको जाना होगा। वो चेक होने के बाद आपको जो आपका आपका स्क्रीनिंग होगा, फिर वो जो आपका ट्रे है वो तो चला जाएगा एक्सरे स्कैन करने के लिए और आपको जाना होगा सिक्योरिटी चेक के लिए। तो वहाँ पर एक मेटल डिटेक्टर गेट रहता है, तो उस गेट से आपको जाना होता है। तो तो वहाँ पर आपको वो लोग मैनुअली भी एक जो मेटल डिटेक्टर का एक बैट आता है, ठीक बैडमिंटन रैकेट की तरफ़, तो उससे भी वो लोग आपका चेक करेगा। सो उसके बाद आप चले जाएँगे जो आपका जो ट्रे का जो आउट मतलब आउट गेट है, तो वहाँ पर आपको जाना होता है और वो आपका जो भी ट्रे में जो आप सामान दिया रहता है उनको आप उठा के अपने बैग में सेट करने के सेट कर लेंगे। में आपको वहाँ पर बहुत सारा डिस्प्ले दिया रहता है, जैसे आप इमेज में देख भी सकते हैं। तो इनमें फ़्लाइट का मतलब मतलब जो भी इंफॉर्मेशन है वो दिया रहता है, आपका flight number, flight time, flight number, sorry flight name, सब कुछ। वहाँ पर आपको देखना होगा कि आपका जो गेट है वो कहाँ, कौन सा नंबर का गेट है, जो बोर्डिंग गेट है।
ठीक है तो वहाँ पर आपको अपना गेट जो है वो आपको दिख रहा होगा और उसके बाद आपको दिख रहा होगा कि आपका फ़्लाइट का जो स्टेटस है वो क्या है। मतलब बोर्डिंग चल रहा है, सिक्योरिटी चेक हो रहा है या ऑन टाइम दिखा रहा है। ऑन टाइम का मतलब वो उस फ़्लाइट का अभी कुछ ज़्यादा प्रोसीड्योर चालू नहीं हुआ है। सिक्योरिटी चेक होता है जब वो वहाँ पर सिक्योरिटी दिखा रहा होगा तो वहाँ पर आपको क्या करना है कि बोर्डिंग का जो भी मतलब सामने, ठीक गेट के सामने आपको बैठ जाना होगा। वो जब आप वहाँ पर जो सिक्योरिटी लिखा रहता है। सो अगर आप मतलब ऑन टाइम पे भी आप जा सकते हैं। आप कोशिश कीजिए कि ऑन टाइम ही पहुँच जाए। और अगर ऑन टाइम नहीं रहता है तो सिक्योरिटी के टाइम पे तो आप ज़रूर से पहुँच जाए। क्योंकि बोर्डिंग में क्या होता है कि तीन से चार मिनट का ही बोर्डिंग टाइम रहता है। अगर वो क्रॉस कर जाएगा तो वो आपका प्लेन छूट जाएगा। सो इसलिए तो आपका गेट वहाँ से वेरीफाई करने के बाद तो मान लीजिए मेरा जो गेट है वो दो नंबर है। तो दो नंबर का जो भी गेट है तो वहाँ का, वहाँ के सामने जाके वहाँ पर बहुत सारा चेयर वगैरह दिया रहता है। सो ठीक वहाँ पर जाके आपको बैठ जाना है। तो जैसे ही आपका जो फ़्लाइट का डिपार्चर जो टाइम है, उससे लगभग आधा घंटा पहले ही बोर्डिंग स्टार्ट हो जाता है। तो जैसे मान लीजिए मेरा जो फ़्लाइट का डिपार्चर टाइम है वो दो बजे है तो डेढ़ बजे ही मेरा जो फ़्लाइट का बोर्डिंग है वो स्टार्ट हो जाएगा। सो यहाँ पर बोर्डिंग के टाइम पे ही आपका जो मतलब जो कोविड का जो भी गाइडलाइंस है वो चेक किया जाएगा। सो अगर वहाँ पर अगर आपका जो भी R T P C R test है, आपका वैक्सीन सर्टिफिकेट है, सब कुछ वहीं पर ही चेक होगा बोर्डिंग के जस्ट आगे। सो वहाँ पर अगर आपका जो गेट है वो ऊपर है मतलब फ़र्स्ट फ्लोर पे है तो वहाँ से आपको एक एरो ब्रिज से डायरेक्ट आपको फ़्लाइट में एंट्री मिल जाएगा। और अगर आपका जो फ़्लाइट है वो ग्राउंड फ्लोर में है, नीचे है तो वहाँ पर आपको एक बस आएगा, आपको बस में चढ़ना होगा, फिर वो बस आपको ले जाएगा फ़्लाइट की तरफ़। सो वहाँ पर फिर बस से उतर के आप सीढ़ी से आप फ़्लाइट में बोर्ड कर जाएँगे। बाद अपना फ़्लाइट में चढ़ गए और फ़्लाइट मतलब टेक ऑफ़ कर लिया है। सो जस्ट जो अराइवल है उसके जस्ट पहले मतलब जो लैंड होने का जब प्रोसीड्योर स्टार्ट होगा सो केबिन क्रू को वहाँ वो लोग आपको बता देंगे, अनाउंस कर देंगे कि आपका जो चेक इन किया हुआ जो बैग है वो कौन से बेल्ट नंबर पे है। तो वो आपको मतलब याद रखना होगा कि मेरा जो बेल्ट है वो एक नंबर है। तो वो बेल्ट पे ही आपका जो बैग है वो आपको मिलेगा। बेल्ट ठीक ऐसा होता है। और अगर आपने भूल भी गए तो वो आपको दोबारा से उनको पूछ लीजिएगा कि मेरा जो बैगेज का जो बेल्ट है वो कौन सा है, बेल्ट नंबर कौन सा है। तो वो आपने टर्मिनल पे फिर से जो पहुँच गए हैं अराइवल टर्मिनल पे तो वहाँ पर पहुँचने के बाद आपका जो भी बैग बैगेज का जो बेल्ट नंबर है, उस नंबर पे आपको चले जाना है और वहाँ से एक बैग को आपको, आपका जो बैग है वो आपको ले लेना है। तो वो लेने के बाद आप सीधा एग्ज़िट कर जाएँगे। सो ये था मतलब फ़्लाइट का प्रोसीडियर। तो यहाँ पर एक चीज़ को मैं ऐड कर रहा हूँ, जो लोग अगर मान लीजिए कि आपका जो कनेक्टिंग फ़्लाइट है, मान लीजिए मैं जा रहा हूँ यहाँ से कोलकाता कोलकाता से मैं जा रहा हूँ चेन्नई, मतलब यहाँ से तो कोलकाता मैं ट्रेन या गाड़ी से ही जाऊँगा क्योंकि यहाँ पर तो एयर कनेक्टिविटी है ही नहीं। सो कोलकाता से मतलब मैं चेन्नई जा रहा हूँ, फिर चेन्नई से मान लीजिए मैं हैदराबाद जा रहा हूँ, तो मेरा जो चेन्नई है वो कनेक्टिंग Airport है, तो वहाँ पर आपको आपका बैगेज नहीं मिलेगा। अपने कलकत्ता पे बैगेज को चेक कर लिया है, उनको हैंडओवर कर दिया है और वो बैगेज आपको हैदराबाद में ही मिलेगा, चेन्नई पे आपको नहीं मिलेगा वो। ठीक है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और चेन्नई पे जो आपका प्रोसीड्योर है, मतलब जो भी आपका कनेक्टिंग Airport है, तो मैं एग्जांपल से आपको बता रहा हूँ कि मैं मतलब कोलकाता से मैं हैदराबाद जा रहा हूँ भया चेन्नई। सो चेन्नई पे मेरा फिर से जो भी मतलब स्टेप थ्री है, स्टेप ठीक है, ये दो स्टेप फिर से आपको करना होगा चेन्नई पे, जो भी आपका मतलब कनेक्टिंग Airport है वहाँ पर। सो वो स्टेप में क्या होता है कि आपका जो बोर्डिंग पास है वो वेरीफाई होगा, आपका आईडी वेरीफाई होगा और वहाँ पर भी आपका जो भी सामान वगैरह है वो सभी सिक्योरिटी चेक के लिए जाता है। यही था इस वीडियो में। सो चलिए दोस्तों, फिर मिलता है किसी दूसरे वीडियो पे। So till then bye bye.